जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, मनुष्य जब सवेरे उठता है तब से लेकर रात्रि को जब तक सोता है, हर वक्त घड़ी की टिक-टिक के साथ या पैसे की लेन देन के साथ वो अंकों से जुड़ा हुआ है। कितने बजे कहाँ पहुँचना है, कितने बजे से कहाँ निकलना है, कितना पैसा देना है, कितना पैसा लेना है, कितना काम हुआ, कितना काम बाकी है, कितने लोगों से मिलना है, कहाँ कहाँ जाना है, हर चीज़ नंबर्स से जुड़ी हुई है। नंबर मनुष्य के जीवन का अभिन्न अंग है जो उससे कभी अलग नहीं हो सकता है। और ऐसा ही एक शास्त्र है अंक शास्त्र, जो मनुष्य का जो दूसरा अंग है अंक, उसकी समझ देता है और उसका ज्ञान देता है, बताता है कि किस अंक का यदि आप कहाँ पर प्रयोग करेंगे तो आपको उसका कितना लाभ होगा। तो यदि पैसों की बात करें, इनकम की बात करें, पैसा कमाने की बात करें या पैसा जनरेट करने की बात करें, तो उसका एक सीधा साधा अर्थ निकलता है कि आप कुछ व्यापार करेंगे या आप कहीं पर नौकरी करेंगे या कुछ ऐसा करेंगे कि जिससे पैसा आएगा। तो अब ये जो पैसा आना है ये निर्भर करता है आपके डिसीजंस पर, आपके निर्णय पर कि आप कौन सा काम करेंगे। तो ये जो समझ है आपको, यह अंक प्रदान करते हैं, कुछ ग्रह प्रदान करते हैं कि किस तारीख को, किस वार को आपको कौन सा काम करना चाहिए जो आपके लिए अति शुभ साबित होगा। यदि इस दिन को इतने बजे आपने यह काम प्रारंभ किया तो कम मेहनत में भी आप अधिक सफलता को प्राप्त करेंगे। तो ऐसा ही एक उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जो आपको कम मेहनत में अधिक सफल बनाएगा। देखिए, जीवन है तो कर्म करना पड़ेगा, बिना कर्म के इस संसार में कुछ भी प्राप्त नहीं होता। हम जिसे नसीब कहते हैं वह भी कुछ हद तक कर्म के साथ जुड़ा हुआ है। जब आप कुछ करेंगे तो हो सकता है उसके बदले में कुछ बहुत बड़ा मिल जाता है, तो उसको हम नसीब कह देते हैं।
ठीक है, लेकिन कुछ तो करना ही है, तो ये कब करें, कैसे करें, ये मैं आपको बता देता हूँ और एक अंक बता दूंगा और इस अंक को आपको कहाँ कहाँ पर लिखना है ये बता दूंगा। यह करने से आप जो कोई भी काम करेंगे उस काम में, जैसा मैंने बताया, आपको अधिक सफलता मिलेगी। सफलता वैसे भी आपको मिलती या नहीं मिलती, लेकिन इसका प्रयोग करने से आपको बहुत अधिक मात्रा में सफलता मिलेगी। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिनके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से पहुंचेंगे और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वो उपाय कि जिसके जरिए आप बहुत ही आसानी से बहुत ही अधिक मात्रा में पैसा कमा सकते हैं। उस पैसे को आप सही जगह पर लगा सकते हैं और उससे और अधिक पैसा बना सकते हैं। तो जैसा कि मैं बता रहा हूँ कि जो नंबर्स हैं वो व्यक्ति के जीवन का अभिन्न अंग है। एक दूसरी बात, जितने भी ग्रह हैं उन ग्रहों को कोई ना कोई नंबर प्रदर्शित करता है। कहने का तात्पर्य है उन ग्रहों के शुभाशुभ लाभ ये ग्रह प्रदान करते हैं, ये नंबर प्रदान करते हैं। साथ ही साथ इन नंबर्स के जरिए यदि आप कोई उपाय करते हैं तो वह ग्रह आप पर प्रसन्न होते हैं और ऐसा होने से आपको अति शुभ, अति लाभ मिलता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि एक नंबर, जिस नंबर को यदि आप लिखते हैं तो आपको बहुत लाभ होगा। तो ये नंबर है तेईस का। तेईस का जो अंक बना हुआ है ये पाँच बनता है। दो और तीन का यदि आप जोड़ करते हैं, योग करते हैं तो ये पाँच का अंक बनता है। पाँच का जो अंक है ये बुध का अंक है। बुध का जो अंक है वो आपके व्यापार को, आपकी बुद्धि को और आपके हौसले को, आपके अंदर उत्साह को बढ़ाता है। इस अंक को आप जब तीन दफ़े लिखते हैं तो जो इसका कुल योग बनता है वो सोलह का बनता है, पंद्रह का बनता है। जिसका जो मुख्य योग बनता है, अंक बनता है, वो छः का बनता है, जो शुक्र का है। शुक्र जो आपको सारे ही वैभव प्रदान करता है, भौतिक सुख सुविधाएं प्रदान करता है। तेईस में जो दो मुख्य अंक हैं, दो और तीन के, उसमें एक दो का अंक है जो आपके मन को प्रभावित करता है। इससे आपका मन आपके काबू में रहेगा, यहाँ वहाँ नहीं डोलेगा। इससे आप स्थिर होकर के कोई भी काम कर सकेंगे। और जब व्यक्ति किसी भी काम को स्थिर मन से करता है, मन लगा करके करता है, तो उस काम में उसको बहुत अधिक सफलता मिलती है।
इसके साथ इसमें एक और अंक है तीन का। ये जो तीन का अंक है, ये गुरु का अंक है, जो व्यक्ति को गुरुता प्रदान करता है, विद्वता प्रदान करता है। जब भी आप किसी काम में जाते हैं और उसमें दक्ष हो जाते हैं तो उसमें आपको गुरुता मिलती है। तो ये आपको दक्षता प्रदान करेगा, गुरुता प्रदान करेगा, विद्वता प्रदान करेगा। कहने का तात्पर्य है, आप जिस किसी भी काम में प्रवेश करेंगे, बहुत जल्द उस काम की सारी ही ऊपर नीचे की जो भी बातें हैं आप सीख जाएंगे और उसमें आप विद्वता प्राप्त करेंगे। और जब आप किसी भी काम में दक्ष हो जाएंगे तो उसमें आपको बहुत सफलता मिलेगी। तो तेईस का अंक ऐसा अंक है, इसको यदि आप तीन दफ़े लिखते हैं तो इसके जो तीनों दफ़े लिखने से अंक छः का बनेगा, जो आपको भौतिक सुख सुविधा प्रदान करेगा। पाँच का अंक आपको बुद्धि को तीक्ष्ण करेगा, व्यापार में फ़ायदा दिलाएगा आपको और आपको जोशीला बना करके रखेगा। दो का अंक आपके मन को काबू में रखेगा, तीन का अंक आपको गुरुता प्रदान करेगा। तो आपको तेईस का अंक लिखना है, तेईस तेईस तेईस, इस तरह से आपको लिखना है। सफ़ेद वाइट पेपर पे हरे रंग से आपको लिखना है, ग्रीन कलर से आपको लिखना है, ग्रीन ग्रीन कलर से लिखना है आपको, सफ़ेद वाइट पेपर पे आपको ग्रीन कलर से लिखना है, तेईस तेईस तेईस, और तीन जगहों पर लिखना है। पहला आपके पर्स में लिख करके रख लें, दूसरा आप जहां पैसा रखते हैं वहां पर लिख करके रख लें, तीसरा आपका जो कोई भी कामकाज का स्थान है वहां पर लिख करके रख लें। ये तीन ऐसी जगह है जहां पैसों का बना रहना अति अनिवार्य है। यदि ये तीन जगह में से किसी भी एक जगह पर पैसा खत्म होता है तो दूसरी जगह का पैसा अपने आप वहाँ जाने लगता है और वो एक छेद से आपका पूरा पैसा खत्म हो सकता है। तो इन तीनों ही जगहों पर पैसा बना रहना चाहिए, इन तीनों ही जगहों पर आपका मन लगा रहना चाहिए, इन तीनों ही जगह पर आपकी गुरुता दिखनी चाहिए, इन तीनों ही जगह पर आपको दक्षता आनी चाहिए। तो इन तीनों ही जगह पर आप तेईस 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 को वाइट पेपर में डार्क ग्रीन रंग से लिख करके तीनों जगहों पर रख लें। ऐसा करने से इन तीनों जगहों में आपको अति शुभ, बहुत ज़्यादा लाभ होगा और आप देखेंगे कि कम मेहनत में आपको बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। ठीक है, यदि कुछ समझ में ना आए तो आप निश्चिंत होकर के सवाल कर सकते हैं, हम उसका जवाब देंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।